आज के इस वीडियो में जानेंगे Canara Bank के mobile banking se Virtual Debit Card के लिए Apply kaise karte hain। दोस्तों, Virtual Debit Card एक प्रकार से फिजिकल डेबिट कार्ड का ही एक डिजिटल रूप होता है, जिसे इलेक्ट्रॉनिक कार्ड या ई कार्ड भी कहा जाता है। Virtual Debit Card का इस्तेमाल ऑनलाइन खरीदारी या लेन देन के लिए किया जाता है। हालांकि वर्चुअल कार्ड को स्वाइप या टैप नहीं कर सकते हैं। Virtual Debit Card का इस्तेमाल केवल ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में किया जाता है। चलिए आपको दिखाते हैं कैसे Virtual Debit Card को Apply karte hain। सबसे पहले Canara Bank के mobile banking को ओपन करेंगे और यहाँ पे पासकोड इंटर करेंगे। नीचे जाएंगे, कार्ड सेक्शन में जाएंगे, Apply Debit Card इस पर क्लिक करेंगे। Virtual Debit Card Apply इस पर क्लिक करेंगे। सेलेक्ट अकाउंट, यहाँ से अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट कार्ड टाइप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। वीज़ा मास्टर रुपे यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे, आपको जो भी सेलेक्ट करना है। यहाँ से कार्ड वेरिएंट सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ बॉक्स को टिक करेंगे और इसको सबमिट कर लेंगे और इसे कंफर्म कर लेंगे और यहाँ पे एम पिन इंटर करेंगे। यहाँ पे आ जाएगा वर्चुअल कार्ड जनरेटेड सक्सेसफुली। अब आपका Virtual Debit Card successfully generate हो गया है। कार्ड को मैनेज करने के लिए अगेन कार्ड सेक्शन में जाएंगे, मैनेज डेबिट कार्ड इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे Virtual Debit Card शो हो जाएगा। कार्ड्स का डिटेल्स चेक करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एम पिन इंटर करेंगे। यहाँ पे कार्ड नंबर शो हो जाएगा, एक्सपायरी डेट शो हो जाएगा और अगर आपको सी वी वी चेक करना है तो इस पर क्लिक करेंगे। कार्ड को ब्लॉक अनब्लॉक कर सकते हैं। मैनेज कार्ड यूसेज से आप डोमेस्टिक और इंटरनेशनल यूजेस का लिमिट आप सेट कर सकते हैं। पिन जनरेशन से आप पिन जनरेट कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक न्यू पिन सेट कर लेंगे।
दोनों में सेम पिन को इंटर करेंगे और यहाँ पे एक्सपायरी डेट इंटर करेंगे और इसको प्रोसीड कर लेंगे और यहाँ पे एम पिन इंटर करेंगे। पिन जनरेटेड सक्सेसफुली, अब Virtual Debit Card का पिन भी सक्सेसफुली जनरेट हो गया है। वर्चुअल कार्ड को ब्लॉक अनब्लॉक करने के लिए ब्लॉक अनब्लॉक कार्ड पे क्लिक करेंगे। ब्लॉक टेम्पोरली, अगर आपको टेम्पोरली रूप से ब्लॉक करना है तो टेम्पोरली ब्लॉक पे क्लिक करेंगे। अगर आपको परमानेंट ब्लॉक करना है तो ब्लॉक परमानेंटली पे क्लिक करेंगे। मैनेज कार्ड यूसेज से आप लिमिट सेट कर सकते हैं, इसके लिए इस पर क्लिक करेंगे। डोमेस्टिक यूजेस के लिए आपको लिमिट सेट करना है या इंटरनेशनल यूजेस के लिए आपको लिमिट सेट करना है, यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर डोमेस्टिक के लिए करना है तो डोमेस्टिक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑनलाइन ई काम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एम पिन इंटर करेंगे और यहाँ पे लिमिट को सेट कर लेंगे, अपने हिसाब से सेट कर लेंगे। आपको जितना लिमिट सेट करना है इसको स्क्रॉल करके और इसके बाद इसको सबमिट कर लेंगे। एम पिन अगेन इंटर करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा limit has been change successfully, limit भी सक्सेसफुली चेंज हो गया है। दोस्तों इस तरह से आप अपने Virtual Debit Card को मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.